तो क्या बोलती पब्लिक और भाई लोग क्या हाल है, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे TIER Reset होता क्या है, TIER Reset होता कितनी तारीख को कितनी बजे है, और TIER Reset अगर आपका होता है तो TIER Reset होने के बाद आपका टीयर क्या रहेगा, ये सब आपको आज की इस वीडियो में मालूम चल जाएगा। दोस्तों आप समझते हैं TIER Reset होता क्या है। अब मान लो आप अभी कॉन्करर पे हो और अगले सीजन भी आप कॉन्करर पे ही रहो तो आपको फिर इतना इंटरेस्ट नहीं आएगा गेम खेलने में। पर वहीं हर सीजन अगर आप शुरू से शुरू करोगे रैंक पुश करना तो आपका इंटरेस्ट बनेगा और जो लोग पहले कॉन्करर नहीं कर पाए थे उनमें भी एक उम्मीद जगेगी कि इस सीजन तो हम कॉन्करर अचीव कर सकते हैं, इस वजह से TIER Reset होता है। दोस्तों हम समझते हैं TIER Reset होता कब है। तो जब भी कोई नया सीजन स्टार्ट होता है तब आपका TIER Reset हो जाता है। इसको आप आरपी में जाकर या फिर सीजन में जाकर चेकआउट कर सकते हैं, वहां पर आपको स्टार्टिंग डेट दिख जाएगी सीजन की और एंड डेट भी वहीं पर आपको देखने को मिल जाएगी। जैसे कि एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, इस सीजन की अठारह तारीख है, ये सीजन एंड हो जाएगा अट्ठारह तारीख को, यानी कि उन्नीस तारीख को नया रॉयल पास आ जाएगा, नया सीजन स्टार्ट हो जाएगा। और कितनी बजे होता है तो साढ़े सात बजे नया रॉयल पास आता है, तो तभी आपको नया टीयर भी आपका देखने को मिल जाएगा। यानी कि आपको अगर रैंक पुश करनी है तो आप उन्नीस तारीख को साढ़े सात बजे से पहले पहले रैंक पुश कर सकते हैं, सुबह की मैं बात कर रहा हूँ, और उससे पहले आप जितनी भी रैंक पुश करना चाहे वो कर लें, क्योंकि साढ़े सात पे आपका जो टीयर है वो रीसेट हो जाएगा। अब बात करते हैं कौन से बंदे को कौन सा टीयर मिलता है। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे इमेज देख सकते हैं, आप अगर ब्रॉन्ज फिफ्थ फोर थ्री टू वन किसी पर भी हो, आप उन्हीं टीयर पर रहने वाले हैं TIER Reset होने के बाद। इवन अगर आप सिल्वर पे भी हो, सिल्वर फाइव फोर थ्री टू one, तो भी जब TIER Reset होगा तो आपका वही टीयर वापस आपको मिलने वाला है। दोस्तों मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, काफ़ी लोगों का ये डाउट रहता है कि हमने हाईएस्ट टीयर अचीव किया है वो वाला टीयर काउंट होता है TIER Reset में, या फिर अभी हम जिस टीयर पर हैं। तो दोस्तों देखो, मान लेते हैं अभी उन्नीस तारीख को नया सीजन आएगा साढ़े सात बजे, तो आपने कॉन्करर इस सीजन लगा लिया है, पर आपका अभी का टीयर एस है, तो एस के अकॉर्डिंग आपका TIER Reset होगा, ना कि कॉन्करर के अकॉर्डिंग। तो सीजन एंड मतलब साढ़े सात बजे होगा, तो आपका साढ़े सात बजे तक जो भी टीयर रहेगा उसके अकॉर्डिंग आपका नया टीयर आपको मिल जाएगा। अब बात करते हैं जो लोग गोल्ड फाइव से गोल्ड टू के बीच में, उनको गोल्ड फाइव ही अपना नया टीयर पे देखने को मिल जाएगा। और जो लोग गोल्ड वन, प्लेटिनम फोर या फिर प्लेटिनम फाइव पर है उनको गोल्ड फोर देखने को मिल जाएगा। और अगर आप अभी प्लेटिनम थ्री, टू या वन पर हैं तो आपको गोल्ड थ्री देखने को मिल जाएगा। और सीजन एंड के टाइम पे अगर आपका टीयर डायमंड टू या डायमंड वन रहता है तो आपको गोल्ड वन देखने को मिल जाएगा। और जो लोग क्राउन फिफ्थ और फोर पर रहेंगे उनको प्लेटिनम फाइव देखने को मिल जाएगा। और जो लोग क्राउन थ्री या टू पर रहेंगे उनको प्लेटिनम फोर देखने को मिल जाएगा। और अगर आप क्राउन वन पर टीयर एंड करते हैं तो आपका प्लेटिनम थ्री टीयर नया आ जाएगा। और अब जो लोग एस पर या फिर एस मास्टर पर सौ पॉइंट तक यानी फोर्टी टू हंड्रेड पॉइंट से फोर्टी एट हंड्रेड पॉइंट तक रहते हैं उनको प्लेटिनम टू देखने को मिल जाएगा। और उसके ऊपर जितने भी पॉइंट्स आप लगा लो, मतलब फोर्टी एट हंड्रेड पॉइंट्स के ऊपर आप भले इस डोमिनेटर लगा लो या फिर कॉन्करर लगा लो या फिर और ज़्यादा प्लस ले लो, आपका प्लेटिनम वन ही टीयर रहने वाला है। प्लेटिनम वन से ऊपर किसी का भी TIER Reset नहीं होता है, तो हाईएस्ट टीयर प्लेटिनम वन पर आप जा सकते हैं। और दोस्तों ये टीयर काफ़ी काम आता है रैंक पुश के टाइम पे, क्योंकि अगर आप अगले सीजन कॉन्करर करने की सोच रहे हो और आपने इस सीजन ब्रोंज पे छोड़ा है तो आप ब्रोंज पे ही रहोगे। पर जिन बंदों ने इस सीजन एज डोमिनेटर लगा लिया है वो प्लेटिनम वन से स्टार्ट करेंगे, तो स्टार्टिंग में ही सीजन के काफ़ी उनको रैंक का फायदा हो जाएगा, इस वजह से वो जल्दी कॉन्करर कर पाते हैं। सो now I hope so आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाइक तो करना ही, चैनल पे पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।